दोस्तों आज आप ये फ्रेम में गाड़ी देख के चौंक जरूर हो गए भाई, अबे कल ही तो बनाई थी, आज फिर से बना दी क्या सेम गाड़ी। तो भाई थोड़ा सा सब्र करो। ये देखो साइड से भी आपको एक और गाड़ी देखने के लिए मिलेगी भाई ये। अब आप कहोगे भाई वाली भी तो बना रखी है, अब क्या करना है, वो पहले दे दी ये भी दे दी। भाई रुको रुको भाई, दोनों गाड़ियों का आज मैं यहाँ पे करने वाला हूँ कंपेयर। भाई एक है बेस मॉडल, एक है आपका सेकंड बेस मॉडल। क्योंकि भाई कहीं ना कहीं आप सारी चीजें कवर करके एक गाड़ी में फाइनलाइज होते हो, फिर कहीं ना कहीं फिर माइंड डिस्टर्ब होता है कि भाई यार बेस मॉडल लूँ, टॉप मॉडल लूँ, सेकंड बेस लूँ, तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहता है क्योंकि प्राइस रेंज का भी अंतर रहता है। जब भी आप कोई मॉडल वेरिएंट चेंज करते हैं तो समथिंग अराउंड आपको लाख से सवा लाख रुपए का फर्क यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो वही कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आज मैं यहाँ पे कंपेयर करने वाला हूँ भाई एयरक्रॉस के बेस मॉडल को और एयरक्रॉस के सेकंड बेस मॉडल को। अंतर जो रहने वाला है वो डेढ़ लाख रुपए का अंतर यहाँ पे इन दोनों वेरिएंट्स में रहने वाला है, लेकिन फीचर्स में क्या क्या अंतर आपको देखने के लिए मिलेंगे बात होगी उसके बारे में। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग रहने वाली है, वीडियो को पूरा एंड तक का जरूर देखना, और अगर वीडियो पसंद आई तो भाई लाइक कमेंट और शेयर तो बनता है। और हाँ, चैनल में आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको ऐसे बेहतरीन अपडेट्स और भी मिलते रहें। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, जो सामने हमारे गाड़ी खड़ी है ये एयरक्रॉस गाड़ी है, ये इसका you variant है यानी बेस वेरिएंट है, ये इसका प्लस वेरिएंट है यानी इसका सेकंड बेस वेरिएंट है। एक्स शोरूम वैल्यू की बात करूंगा तो भाई यहाँ पर आपको बेस वेरिएंट देखने के लिए मिल जाएगा आठ लाख उनपचास हजार रुपए का एक्स शोरूम, और वहीं प्लस वेरिएंट जो आपको देखने के लिए मिलता है ये मिलता है nine point nine nine lakh rupees का एक्स शोरूम। ऑन रोड आता आते ये गाड़ी आपको पड़ जाती है बेस मॉडल नौ लाख अस्सी हजार रुपए के आसपास, यानी दस लाख रुपए से कम में आपको एक बड़ी एस यू वी गाड़ी देखने के लिए मिल जा रही है। और वो गाड़ी आपको पड़ जाएगी यानी प्लस वेरिएंट साढ़े ग्यारह लाख रुपए के आसपास ऑन रोड। अब अंतर क्या है, अंतर भाई फ्रंट में देखेंगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत अंतर देखने के लिए मिलेगा। पहले बात करते हैं बेस मॉडल की, तो यहाँ पे आपको देखेंगे तो जो ग्रिल पोर्शन है पूरा मैटी ब्लैक में देखने के लिए मिलता है, क्रोमिंग का वर्क मिलेगा, सेंटर में लोगो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है same as it is. Fog lamps वगैरह यहाँ पे नहीं मिलते आपको, स्किड प्लेट भी यहाँ पे आपको ब्लैक ऑप्शन में ही देखने के लिए मिलती है। हेडलैम्प्स में बात करेंगे तो भाई ये आपको हेलोजन रिफ्लेक्टर में आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, हेलोजन में इंडिकेटर है, हेलोजन में पार्किंग लाइट है, और यहाँ पे आपको भाई जो जहाँ पे डे टाइम रनिंग लाइट आती है यहाँ पे आपको क्रोमिंग का वर्क देखने के लिए मिल रहा है। फिर अगर यहाँ बात करेंगे प्लस वेरिएंट में तो भाई यहाँ पे आपको थोड़ा सा चेंज देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको अपर ग्रिल पोर्शन तो पूरा ग्लॉसी ब्लैक में देखने के लिए मिलता है, क्रोमिंग का वर्क तो खैर वही है, लोगो भी वही चीज मिलेगी। नीचे अगर देखेंगे तो स्किड प्लेट का ऑप्शन यहाँ पे आपको ये सिल्वर कलर में देखने के लिए मिलता है, और ग्रिल पोर्शन यहाँ पे भी आपको ये मैट ब्लैक में ही देखने के लिए मिलेगा। फॉग लैम्प्स आपको दोनों वेरिएंट्स में देखने के लिए नहीं मिलते हैं, लेकिन अगर यहाँ हेडलैम्प में बात करेंगे ये तो आपको यहाँ पे हेलोजन रिफ्लेक्टर में देखने के लिए मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको डे टाइम रनिंग लाइट भी देखने के लिए मिल जाती है। बाकी एज it is गाड़ियों की चौड़ाई तो सेम ही आपको मिलनी सत्रह सौ छियानवे एम एम की। अब बात करेंगे अगर साइड प्रोफाइल से तो भाई ये देखिए साइड प्रोफाइल से अगर बात करेंगे तो पहले बात करते हैं प्लस वेरिएंट की। यहाँ पे आपको ए प्लस दोनों गाड़ियों में सेम ही मिलते हैं भाई, मैट ब्लैक में, यहाँ पे भी मैट ब्लैक में मिलेंगे। लेकिन ओ आर वी एम की मैं बात करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है रफ ब्लैक में पूरा, और यहाँ पे आपको मिल जाता है ग्लॉसी का ट्रीटमेंट। इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे ओ आर वी एम में ही देखने के लिए मिल जाते हैं, और यहाँ पे आपको मिलेंगे फेंडर में। फिर डोर हैंडल्स की बात करेंगे तो भाई ये भी आपको यहाँ पे रफ ब्लैक में देखने के लिए मिलते हैं, और यहाँ पे आपको ये बॉडी कलर पेंटेड देखने के लिए मिलते हैं डोर हैंडल्स भी। ऊपर आपको यहाँ पर रूफ रेल नहीं मिलेगी यहाँ पे, लेकिन आपको रूफ रेल मिल जाती है।
और यहाँ फ्रंट में आपको पोल एंटीना देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे भी आपको पोल एंटीना देखने के लिए मिलता है। साइड में तो कुछ यही अंतर आपको देखने के लिए मिल रहा है। व्हील कवर्स आपको इसमें भी मिलते हैं और इसमें भी मिलते हैं। दोनों गाड़ियों में आपको फ्रंट में ही डिस्क ब्रेक आते हैं, रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स ही देखने के लिए मिलेंगे। और हाँ, ये जो ओ आर वी एम आते हैं यह आपको ऑटो फोल्ड के साथ देखने के लिए मिलेंगे, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिल जाते हैं, लेकिन यह आपको मैनुअली फोल्ड मिलेगा। और इसमें अंदर आपको यहाँ पे एक छोटा सा डूडल मिल जाता है इसको एडजस्ट करने के लिए। ये अंतर आपको साइड प्रोफाइल से देखने के लिए मिलता है। रियर से बात करेंगे तो भाई ये देखिए गाड़ी का लुक रियर से एज it is same ही आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, ज्यादा बड़ा अंतर देखने के लिए नहीं मिलता है। You variant की बात करूंगा तो भाई यहाँ पे आपको देखिए लोगो यहाँ पे मिल जाता है, सिट्रोएन की बैजिंग है, एयरक्रॉस लिखा हुआ मिल जाएगा। रियर में दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, डिफ्यूजर वाला पार्ट आपको ब्लैकिश में ही देखने के लिए मिलता है और दो रिफ्लेक्टर यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे आपको डिफॉगर देखने के लिए नहीं मिलता, लेकिन हाई माउंट स्टॉप लाइट मिल जाएगी, स्पॉइलर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। और अगर यहाँ बात करें प्लस वेरिएंट में यानी सेकंड बेस वेरिएंट में, तो भाई यहाँ पे आपको देखिए वही चीज मिलती है, बैजिंग वगैरह है, एयरक्रॉस लिखा हुआ मिल जाएगा। पार्किंग सेंसर्स दो ही मिलते हैं, लेकिन जो डिफ्यूजर वाला पार्ट है यह आपको सिल्वर कलर में देखने के लिए मिलता है। दो रिफ्लेक्टर्स यहाँ पे भी देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे आपको एक और चीज एडिशनल मिल जाती है, यहाँ पे आपको डिफॉगर देखने के लिए मिल जाएगा जो आपको बेस मॉडल में देखने के लिए नहीं मिल रहा था। प्लस यहाँ पे आप देखेंगे तो हाई माउंट स्टॉप लाइट और ये आपका स्पॉइलर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। टेल लैंप्स की बात करेंगे तो दोनों में जो टेल लैंप्स आते हैं भाई आपको हेलोजन में ही देखने के लिए मिलते हैं। पूरी असेंबली सेम है, जैसे टेल लैंप्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं वैसे ही टेल लैंप्स आपको इसमें भी देखने के लिए मिलते हैं। पर यह है कि टेल लैंप्स का डिजाइन यहाँ पे आपको अच्छा खासा देखने के लिए मिल जाएगा। अब बूट की बात करेंगे तो भाई ये देखिए सॉफ्ट ओपनिंग यहाँ पे आपको बूट की मिल जाती है। देखिए यहाँ पे आपको बटन मिल जाता है और बूट स्पेस भाई इस तरीके से आपको मिलेगा बड़ा बड़ा। यहाँ पे आपको हैंगिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, पार्सल ट्रे के लिए जगह मिल जाती है, लेकिन पार्सल ट्रे आती नहीं है। जो सीट्स आती है सिक्सटी फोर्टी रेशियो में फोल्डेबल नहीं आएगी, स्प्लिट फोल्ड आती है। बूट कैपेसिटी की बात करूंगा तो चार सौ चौवालीस लीटर की बूट कैपेसिटी है जो सेगमेंट में सबसे बड़ी है। फिर यहाँ नीचे देखेंगे तो स्टपनी आपको यहाँ नीचे कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी। इसमें बूट में कुछ इतना ही, इसके बूट को करते हैं बंद। अब चलते हैं सेकंड बेस के बूट के अंदर। यहाँ चलेंगे तो भाई ये देखिए यहाँ पे भी आपको सॉफ्ट ओपनिंग मिल जाती है। बूट स्पेस एडिशनल क्या मिला, यहाँ पे आपको मिल जाती है partial tray, plus boot space तो वही है, हैंगिंग का ऑप्शन वही है। बूट लैंप यहाँ पे भी नहीं मिलता, स्टपनी भी इसकी आपको यहाँ नीचे ही देखने के लिए मिलती है कुछ इस तरीके से। बाकी बूट में कुछ इतना ही, बूट को कर लेते हैं बंद। और बात करेंगे को ड्राइवर साइड, तो भाई यहाँ पे आपको मिलता है इसका फ्यूल टैंक का ऑप्शन, जिसकी कैपेसिटी आपको मिलती है पैंतालीस लीटर की भाई। और यहाँ पे भी आपको पैंतालीस लीटर की ही फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। ये भी आपको को ड्राइवर साइड ही देखने के लिए मिलेगी। अब बात करते हैं गाड़ी के अंदर। गाड़ी के अंदर बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको की होल मिल गया, स्मार्ट की एंट्री तो नहीं मिलती, लेकिन सेंटर लॉकिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है। आपको एक रिमोट की यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी कुछ इस तरीके से, और एक मैनुअल की यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच मिल जाएगा फैब्रिक में। यहाँ पे आपको चार के चार पावर विंडो के स्विच मिल जाते हैं। डोर हैंडल आपको सिल्वर फिनिशिंग में मिलेगा। बॉटल होल्डर स्पेस है, मैप पॉकेट है, स्पीकर्स की प्लेसिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्लॉसी का ट्रीटमेंट देखने के लिए मिलता है, यानी वैसे देखें तो डुअल टोन में मिलता है। यहाँ पे आपको व्हाइट का कॉम्बिनेशन है, आपको ब्लैक का कॉम्बिनेशन है। चाबी को यहीं लगा देते हैं। और यहाँ इंटीरियर की बात करेंगे तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको इंटीरियर देखने के लिए मिलता है भाई। सीट्स फैब्रिक में ही मिलती हैं, लेकिन सिक्स एयरबैग तो आपका स्टैंडर्ड फीचर है, बेस मॉडल में भी मिलता है। सीट हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। फ्यूल टैंक का लीड यहाँ से खोलेंगे आप, यहाँ से आप गाड़ी का हुड खोल सकते हैं। यहाँ पे आपको हेडलैम्प लेवलर है, विंडोज का लॉकिंग सिस्टम यहाँ पे आपको मिल जाता है। यहाँ पे से आप O R V M electrically adjustable foldable वाला ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है। यहाँ पे आपको ए सी वेंट्स मिल जाएंगे जिसके आउटर में आपको ग्लॉसी और क्रोम का वर्क देखने के लिए मिलता है। फिर अगर अंदर बैठ के बात करेंगे तो भाई ये देखिए स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ पे फ्लैट बॉटम में देखने के लिए मिलता है। डिजिटल पूरा क्लस्टर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके क्लस्टर के कंट्रोल्स यहाँ पे मिलते हैं, म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। लेदर ऐप में नहीं मिलता। लेफ्ट हैंड साइड में आपको वाइपर के कंट्रोल्स है, राइट हैंड साइड में आपको हेडलैम्प और इंडिकेटर के कंट्रोल्स मिलते हैं। क्लस्टर को एक बार ऑन करते हैं, सिस्टम भी ऑन होगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से, और सिस्टम इस तरीके से। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Android Auto Apple car play के साथ यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है जो टेन पॉइंट टू फाइव inch का है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो पूरा आपको ग्लॉसी ब्लैक का पैटर्न देखने के लिए मिलेगा। कुछ ट्रिपल लेयर में आपको मिलता है। ये बीच का कॉम्बिनेशन है, आपको यहाँ पे सिल्वर का फिनिशिंग मिल जाएगी, यहाँ पे आपको ब्लैक की फिनिशिंग मिल जाती है, हल्का सा डिजाइन थोड़ा सा चेंज मिलेगा। फिर यहाँ पे आपको एक फोन रखने के लिए प्लेस है, नीचे एक यूटिलिटी का स्पेस है, टू कप होल्डर का ऑप्शन है। फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो गियर का आउटर में भी आपको सिल्वर का वर्क देखने के लिए मिलता है। बाकी यहाँ चेकआउट करेंगे तो फाइव स्पीड में गियर ट्रांसमिशन है, टाइप ए का पोर्ट है और ट्वेल्व वोल्ट अडेप्टर सॉकेट यहाँ पे आपको मिल जाएगा। हैजर्ड लैम्प का बटन है, ए सी के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, मैनुअल में मिलेंगे। फिर यहाँ पे भी आपको एक स्पेस देखने के लिए मिल जाता है, नीचे कॉइन वगैरह या टोल वगैरह कैरी कर सकते हैं। ग्लोब बॉक्स की बात करेंगे तो भाई ये ऑर्गेनाइजर के साथ ग्लोब बॉक्स मिलता है, कूल का ऑप्शन नहीं है ना, ग्लोब लैंप यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। बाकी यहाँ पे जो जगह मिल रही है यहाँ पे ट्विटर्स आते हैं, लेकिन इस वाले वेरिएंट में ट्विटर्स आपको मिलते नहीं है। बाकी मैनुअली एडजस्टेबल I R V M है, रीडिंग लैम्प का ऑप्शन आपको हेलोजन में मिलेगा, माइक की प्लेसिंग है, यहाँ कुछ नहीं है। और यहाँ आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो प्लस वेरिएंट के फ्रंट में तो आपको कुछ इतना ही यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। अब चलते हैं बेस वेरिएंट के फ्रंट में, वहाँ क्या क्या चीजें आपको देखने के लिए मिलती हैं। इसको कर लेते हैं बंद। तो भाई जब यहाँ इसका बेस मॉडल का दरवाजा खोलता हूँ तो ये आपको पूरा ब्लैकिश ही मिलता है। यहाँ पे आपको देखिए वही चीज है, यहाँ पे भी उसमें वही बीच कलर का ऑप्शन मिल जा रहा था। यहाँ पे आपको स्पीकर्स के लिए प्लेसिंग मिलती है, लेकिन इसमें स्पीकर्स आते नहीं है। फिर यहाँ पे आपको पूरा हार्ड प्लास्टिक का सॉफ्ट टच यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलता, ना यहाँ पे आपको ग्लॉसी का ट्रीटमेंट मिलेगा। केवल दो ही पावर विंडो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे फ्रंट के। भाई डोर हैंडल वही ब्लैक फिनिशिंग में, ये आपको डूडल मिल ओ आर वी एम को एडजस्ट करने के लिए। इंटीरियर देखेंगे तो भाई ये देखिए इंटीरियर कुछ इस तरीके से मिलता है, बहुत ही सादा और नॉर्मल इंटीरियर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, ब्लैकिश में मिलता है पूरा। सीट्स की बात करेंगे तो भाई ये डिजाइन थोड़ा सा आपको उस वाले वेरिएंट से चेंज देखने के लिए मिलता है। प्लस यहाँ पे आपको सीट हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी नहीं आएगा। बाकी वही सारी चीजें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। देखिए हुड खोलने का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको हेडलैम्प लेवलर है, यहाँ पे तो खैर बटन ही गायब हो गए। ए सी वेंट्स में आप देखेंगे तो ये खाली ग्लॉसी का वर्क यहाँ पे आपको मिलता है, क्रोमिंग का वर्क नहीं मिलेगा। और इसकी चाबी की अगर बात करेंगे तो वो आपको मिलती है कुछ इस तरीके से, दोनों मैनुअल की यहाँ पे आपको मिल जाएंगी, लेकिन गाड़ी में सेंट्रल लॉकिंग आपको देखने के लिए मिलती है। ये देखिए, अच्छा गाड़ी का दरवाजा बंद करूंगा तब मैं आपको दिखाता हूँ। और ये देखिए अगर मैं यहाँ दरवाजा बंद करूंगा तो देखिए वहां भी बंद हो गया, और यहाँ खोलूंगा तो वहां भी खुल जा रहा है। तो मतलब सेंट्रल लॉकिंग तो आपको मिल ही जाती है। स्टीयरिंग व्हील में कोई कंट्रोल्स नहीं आते, लेकिन फ्लैट बॉटम मिलेगा। और ये स्टीयरिंग व्हील आपको टिल्ट भी नहीं मिलता भाई, वहां टिल्ट आपको मिल जाएगा। और जो इसका क्लस्टर है वो आपको मिलेगा कुछ इस तरीके से। बीच में छोटा सा एम एम I D display यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें आपको सारी चीजें दिखाएगा। बाकी लेफ्ट हैंड साइड में आपको वाइपर के कंट्रोल्स है, राइट हैंड साइड में आपको हेडलैम्प और इंडिकेटर के कंट्रोल्स। म्यूजिक सिस्टम तो उसमें आता नहीं है। यहाँ पे भी आपको देखिए ए सी वेंट्स मिल जाएंगे। और ये जो ए सी का कंट्रोल यूनिट है सेम वैसी है जैसी आपको प्लस वेरिएंट में देखने के लिए मिल रही।
यहाँ पे आपको टाइप ए का पोर्ट नहीं मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट अडेप्टर सॉकेट मिल जा रहा है। बाकी यहाँ पे आपको एक प्लेस मिल जाएगा फोन रखने के लिए। नीचे यूटिलिटी है, टू कप होल्डर का ऑप्शन है, गियर नॉब भाई वही सेम मिल रहा है जैसा आपको प्लस वेरिएंट में मिल रहा था। यहाँ पे आपको पूरा ब्लैक फिनिशिंग में ही देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे भी वही स्पेस मिल जाएगा। फिर यहाँ देखेंगे, यहाँ पे देखिए ये पूरा डैशबोर्ड से लगा है, इसमें कोई एडिशनल इंसर्ट नहीं मिला, जैसे वहाँ पे आपको सिल्वर का इंसर्ट मिल रहा था। I R V M की बात करूंगा, मैनुअली एडजस्टेबल भी नहीं मिलता है। रीडिंग लैंप वही आपको वैसे ही मिलता है भाई, हेलोजन में माइक की प्लेसिंग है, यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा। और यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे भी कुछ नहीं मिलता है। ग्लोब बॉक्स की बात करूंगा तो भाई ये देखिए ऑर्गेनाइजर के साथ मिलता है, लेकिन कुछ भी आपको लैंप और कूलिंग का फंक्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो भाई अब हो गई इंटीरियर की बात, अब बात करते हैं इसके रियर की। रियर में क्या क्या चीजें आपको देखने के लिए मिलती हैं। लेकिन इसकी सीट्स का डिजाइन मुझे उसके डिजाइन से ज्यादा बेटर लगा, थोड़ा सा डार्किश में चेकिस और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है और ऑरेंज कलर की स्टिचिंग यहाँ पे आपको साफ विजिबल हो रही है, जो थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। इसको बंद करते हैं, पीछे का डोर खोलते हैं तो भाई ये देखिए, तो पीछे का इंटीरियर आपको भाई कुछ इस तरीके से यहाँ पे मिलेगा। ओहो, पीछे के जो हेडरेस्ट है भाई ये आपको एडजस्टेबल नहीं मिलते हैं, फ्रंट के भी नहीं मिलते हैं भाई, ना कोई चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे आपको पीछे देखने के लिए मिल जाएगा, बॉटल होल्डर स्पेस मिल जाती है। और यहाँ यहाँ पे ना आपको ग्रैबिंग हैंडल्स मिल रहे हैं, ना आपको सेंटर में कोई रीडिंग लैंप यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। बाकी डोर में बात करेंगे तो भाई ये तो खैर हार्ड प्लास्टिक में ही आपको मिलता है। पावर विंडो का स्विच है, डोर हैंडल वही ब्लैक फिनिशिंग में मिल जाएगा, बॉटल होल्डर स्पेस है, स्पीकर्स की खाली जगह यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है। तो भाई इसके पीछे से तो कुछ इतना ही है। बाकी अंडर थाई सपोर्ट वगैरह दोनों गाड़ियों में तो खैर सेम ही आपको मिलना है। और इसको कर देते हैं बंद। अब प्लस वेरिएंट की बात करते हैं तो भाई प्लस वेरिएंट में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपको सॉफ्ट टच मिल जाएगा, पीछे वाले में भी यहाँ पे आपको ग्लॉसी का ट्रीटमेंट मिल जाएगा। पावर विंडो का स्विच यहाँ पे आ जाता है, वहाँ पे आपको मैनुअली आ रहा था, यहाँ पे आपको भाई ये देखिए डोर हैंडल ये सिल्वर फिनिशिंग में मिल जाते हैं, बॉटल होल्डर स्पेस है, स्पीकर्स की प्लेसिंग आती है। गाड़ी में टोटल चार स्पीकर्स मिल जाते हैं विद म्यूजिक सिस्टम के साथ। पीछे के जो हेडरेस्ट है भाई ये तो खैर आपको एडजस्टेबल नहीं मिलते हैं, तीन पॉइंट्स में सीट बेल्ट मिलते हैं जो उसमें भी मिल रहे थे, लेकिन इसमें आपको फ्रंट के हेडरेस्ट जो है एडजस्टेबल मिल जाते हैं, मैगजीन पॉकेट्स मिल जाती हैं, यहाँ पे आपको टाइप ए के दो पोर्ट्स मिल जाते हैं, ऊपर रीडिंग लैम्प का ऑप्शन मिल जाएगा, प्लस वहां पे आप देखेंगे तो आपको ग्रैबिंग हैंडल्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इसके इंजन में की। भाई इंजन में क्या क्या चीजें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। इंजन की अगर मैं बात करूंगा तो भाई दोनों गाड़ियों का इंजन आपको सेम ही मिलता है। बारह सौ सी सी का three cylinder naturally aspirated engine मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको टर्बो इंजन भी देखने के लिए मिल जाएगा, वो मिलेगा केवल आपको प्लस वेरिएंट से। बेस वेरिएंट में आपको नॉर्मली नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन ही देखने के लिए मिलता है। और अगर आप इस गाड़ी में सेवन सीटर ऑप्शन भी लेना चाहते हैं तो वो आपको एयरक्रॉस में केवल प्लस वेरिएंट से ही देखने के लिए मिलेगा। बेस मॉडल में आपको सेवन सीटर ऑप्शन नहीं मिलता। ऑटोमेटिक लेना चाहते हैं तो भी वो आपको प्लस वेरिएंट से ही देखने के लिए मिलेगा। यानी प्लस वेरिएंट से आपकी काफी सारी चीजें और खुल जाती हैं, अनलॉक हो जाती हैं कि अगर आप ऑटोमेटिक चाहते हैं तो वो भी मिल जाएगा, सेवन सीटर चाहते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। हाँ, बाकी इंजन की जैसे मैं बात कर रहा था, बारह सौ सी सी का three cylinder naturally aspirated engine है। पावर की बात करूंगा तो अस्सी की बी एच पी है और टॉर्क की बात करूंगा तो एक सौ पंद्रह न्यूटन का टॉर्क इंजन निकाल के देता है।
माइलेज की बात करूं तो साढ़े सत्रह केएमपीएल का माइलेज यहाँ पे कंपनी कहती है, बाकी डिपेंड आप लोगों की ड्राइविंग कंडीशन, आप किस तरीके से गाड़ी से माइलेज लेते हैं। बाकी सेफ्टी में A B S, E B D, E S P, hill hold control जैसे फीचर्स तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलते ही मिलते हैं। बाकी वारंटी की बात करूंगा तो भाई वो आपको दो साल चालीस हजार किलोमीटर की देखने के लिए मिलती है, जिसे आप एक्सटेंड भी करा सकते हैं। तो भाई ये तो था अब इसका इंजन। अब अगर फाइनल वॉक अराउंड की मैं बात करूं, जो बेस मॉडल यहाँ पे आप देख रहे हैं वो आपको समथिंग अराउंड डेढ़ लाख रुपए सस्ता मिलता है, लेकिन उसमें फीचर्स भी कई सारी चीजें कम हो जाती हैं। ये बेस मॉडल मैं उन लोगों को सजेस्ट करूंगा जो एक हैचबैक गाड़ी ले रहे हैं, वैगनार, इग्निस टाइप की कोई गाड़ी ले रहे हैं और जिनको एक एस यू वी गाड़ी का शौक है, जो एस यू वी गाड़ी चलाना चाहते हैं, तो वो वहाँ पे ये बेस मॉडल को ले सकते हैं, क्योंकि भाई एक्स शोरूम आपको मात्र आठ लाख उनपचास हजार रुपए से शुरू हो जा रहा है और दस लाख रुपए के अंदर अंदर गाड़ी पूरी सिमट भी जा रही है, यानी नौ अस्सी में सिमट जा रही है। तो आप सोचो नौ अस्सी में जहाँ पे आप बलेनो, वैगनार, इग्निस इन टाइप की गाड़ियां लेते हैं या टाटा नेक्सॉन लेते हैं या सोनेट लेते हैं या कुछ भी गाड़ी लेते हैं, भाई उनके भी बेस मॉडल इतने ही ही आते हैं, अब उनमें भी कुछ नहीं आता। लेकिन यहाँ पे आपको एक कम से कम बड़ी गाड़ी तो मिल जा रही है, चार मीटर से बड़ी, तो आप ये गाड़ी ले सकते हैं। और जो थोड़ा सा एक वैल्यू फॉर मनी गाड़ी चाहते हैं कि एक एस यू वी भी आ जाए, भाई अब जैसे आप नेक्सॉन वगैरह लेंगे या कोई भी गाड़ी उनके ऊपर वाले मॉडल लेते हैं तो वहाँ पे क्या है उनकी प्राइस रेंज भी सेम ही जाती है, लेकिन इतनी बड़ी नहीं मिलेगी ना, सब फोर मीटर वहाँ पे देखने के लिए मिलती है। तो वो लोग इस गाड़ी को यहाँ पे प्रेफर कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको सारी चीजें देखने के लिए मिल जा रही हैं। वो अभी हम ऑटो फोल्ड यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूंगा तो दो सौ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। सेगमेंट का सबसे अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिल जा रहा है। व्हील बेस छब्बीस सौ इकहत्तर एम एम का सेगमेंट का सबसे बेटर व्हील बेस देखने के लिए मिल जा रहा है। बूट स्पेस चार सौ चौवालीस लीटर का सेगमेंट का सबसे बढ़िया बूट स्पेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी और ये गाड़ी आप लोगों को कैसी लगती है दोस्तों कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। और अगर मेरी वीडियो से आप लोगों को थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो ना तो भाई वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर तो जरूर कीजिएगा। और हाँ, जो मेरे न्यू व्यूवर्स हों जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको ऐसे बेहतरीन अपडेट्स मिलते रहे। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, फिर मिलते हैं आपसे कोई नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।